अब बात करेंगे मौसम की देश में मौसम के मिजाज बदल गए हैं सुमबार को गुजरात, मध्यप्रदेश, करनाटक और महराश समेत कई जगहों पर भारी बारिश से जने जीवन खासा प्रभावित हुआ गुजरात में तो बारिश और बार की वजह से बीते 24 घंटे में 63 लोगों की जान चली गई बारिश से प्रभावित 10,000 से ज्यादा लोगों को सरकार ने सुरक्षित स्थानों पर भेजा आठ जिलों में रैड अलर्ट जारी किया गया इसी तरह मध्यप्रदेश और करनाटक में भी बारिश ने मुसीबत बढ़ा दी मौसम विभाग ने उतराखंड और केरल में भी बारिश का अलर्ट जारी किया था मध्यप्रदेश में मौसम विभाग ने 33 जिरों के लिए औरेंज अलर्ट जारी किया राज में 24 खंटे में बिजली गिरने से साथ की मौत हुई है, महराष्ट में गोदावरी नदी में भी उफान है गुजरात महराष्ट हाई अलट पर हैं और यहाँ पर महराष्ट और गुजरात के कई दिलों में पिछले कुछ दिनों से तेज बारिश हो रही है दोनों राज्जियों को मिलाकर अब तक 140 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है आम जनी जीवन पूरी तरह से अस्तिव्यस्त है, कई पौश कॉलोंियों में पानी घुस गया है गुजरात और महराष्ट के कई दिलों में स्कूल कॉलेज बंद कर दिये गए है इदर नासिक में कक्षरा एक से बारवी तक के सभी स्कूल बंद कर दिये गए है गुजरात के वलसाड में भी स्कूल कॉलेज बंद कर दिये गए है जो नर्मदा सूरत और छोटा उदर पुसाद वलसाड तापी नफसारी में हाई अलट है इदर अगर गुजरात की बात करें तो गुजरात में पिछले तीन दिन से लगातार बारिश चुह हो रही है रविवार की रात एहमिदाबाद में 219 मिली मीटर बारिश होई और इस से रहाइशी आलाकों और साड़कों पर पानी भर गया सुमवार को शहर के स्कूल कॉलेज बंद रहे स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट मिनिस्टर राज़ंदर त्रिवेदी ने बताया कि अब तक 9000 लोगों को री लोकेट किया गया है जबकि 460 लोगों का रेस्क्यू किया गया है सूरत समेत 6 जिलों में भारी बारिश की आश्रंका के चलते रेड अलर्ट जारी किया गया है राजमेत 13 डैम हाई अलर्ट पर हैं यहां NDRF समेत कॉस्ट गार्ड को भी अलर्ट किया गया है और इस खबर को लेकर जादा जान कर दिलेंगे हमारे वरिश्ट तो सही होगी पवन इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़ गए है पवन एक तरह से गुजरात की बात करें तो खास्तर पर गुजरात और इधर की जो इलाके हैं महराष्ट की बात करें यहां पर बारिश को लेकर काफी विकट हालात नजर आ रही है कई लोगों को रिलोकेट किया गया है बार्ट जैसे हालात गुजरात के कई लाकों में किस तरह से NDRF और SDRF तैनाद की गई हैं लोगों को रेस्क्यू कर रही हैं या फिर सुरक्षित जग़ों पर शिफ्ट कर रही है परवाज जी पर बता दूँ कि देश में बार्ट चे हर साल तवाई होती है और इस बार्ट चे जानमाल को नुपसान होता है देश में कम से कम तरस एशों शेतर हैं पर चे जहां पर पर चे जाता है लेकिन अगर बार्ट के कान सारे देश में हाँ कार मचाओ तो इन चेतरों में मुणूने जिमिनाश की कल्पना करपाना भी संभव है क्योंकि भारत में असी जगां भारत में कही ऐसी जगे है जहां हर्साल बारिस आती और उस बारिस पे जानवाल की धानी दोना दिश्चती वाइड है और भारत तीन और से समुद्र से गिरा हुआ है और अगर भारत पे जो रिजिसल सर्जेग ऑफ इंडिया की अगर बात की जाए तो बेश में जो बार आती है जो विविक्षा लेकर आती है और इसे समुची जो परभावित होता है जो की बताए जाता है कि जो हर वस बार करते हैं और भारत में बंगाल उडिसा अंडर प्रदेश केरल असम बिखार गुज्रात अंगत्य परदेश हजाना पंजाब ऐसे राचे हैं जिसमें बार के जैन्दतर असर दिखाई देखने हो हिस्ता है और आज की अगर बात करें तो आज में कई ऐसे राज्ये हैं जहां पर फार की दबे वो राच्जी परवावित हो हैं विझतास्बयात महराष्ट और असम ऐसे राच्ि Mayan जहांने के कई अधिया दिने यहां पर बात के लोगों को कांसी परिशानी को स प्रशातन लगातार लोगों को परिशानी नहीं हो गुजरात की अगर बात गिया है तो गुजरात में भी तरीके की हाला देखने को बहुत है अगर देख में आज तक की अगर बात करें तो गरीब जेट सो लोग ऐसे हैं जो बार और मोसम के तल्पे उनकी मोत हो गई है और प्रशातन लगातार लोगों से बचाओ इस्तान पर पहुंचाने का प्रियाद कर रही है और पहुत है और पहुत हैं बहुत शुक्रिया पहुत है तो पूरी कोशिश जो रिस्क्यू एजिए इस डिर एफ की बात करें वो यह कोशिश कर रही है लोगों को सुरक्षित रखा जाए ऐसे में अगर उन्हें कई शिफ्ट करने की जरूरत है तो सुरक्षित जग़ों पर उन्हें रिलोकेट किया जा रहा है जो लोग फंसे के हुए हैं उनको रेस्क्यू किया जा रहा है कई लोगों की मौत की भी खबर आ रही है भारी बारश की वज़ज़ से कई नदियां उपान पर बताई जा रही है और जो निचले अलाके में हैं उनमें थोड़े से हाल विकट नजरा रही हैं लेकिन प्रशासन का यह कहना है कि एंडियारेफ और पूरी मुस्तेदी के साथ सब ही लोगों को रेस्क्यू करने की कोशिश कर रही है और अब आपको सीधी तस्वीरे दिखाते हैं गोरखपूर से जहां पर कई विकास